आजकल ट्रू इंसिडेंट से इंस्पायर कहानियां सबसे ज्यादा चलन में है। इसी कड़ी में एक और नाम जुड़ गया है Runway34 का। इस कैटेगरी में इससे पहले जो फिल्में बनी हैं और जो बहुत ज्यादा हिट रही थी उनमें मुख्य रूप से हैं उरी स्पेशल 26, एयरलिफ्ट एंड नीरजा। ये फिल्म्स पब्लिक को बहुत ज्यादा पसंद आई थी। अब इसी चीज का फायदा उठाते हुए अजय देवगन साहब एक फिल्म लेकर आए हैं जिसका नाम है Runway34. Hello friends, welcome back to my channel. My name is Ankur Mendiratta. तो दोस्तों, आज हम Runway34 के ट्रेलर का रिव्यू करेंगे। Runway34 एक सच्ची घटना पर आधारित है। 2015 में हुए एक बहुत बड़े हादसे पर यह फिल्म बनी है जिसमें 142 नागरिक और 8 क्रू मेंबर की जान को बचाया था प्लेन के कैप्टन ने, जिसका रोल प्ले कर रहे हैं अजय देवगन खुद। ट्रेलर बहुत शानदार बनाया गया है। आजकल ट्रेलर काटना एक फिल्म बनाने जितना महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि ट्रेलर देखकर ही पब्लिक डिसाइड करती है कि उसे फिल्म देखनी है या नहीं। ट्रेलर में जो पहले सीन में ही कैमरा एंगल यूज किया गया है वो आपकी, आपकी आंखों को डिलाइट प्रदान करता है। डायलॉग्स अच्छे लग रहे हैं। फिल्म की स्टार कास्ट बहुत शानदार है, अमिताभ बच्चन, अजय देवगन, बोमन ईरानी एंड रकुल प्रीत। और इसमें एक फेमस यूट्यूबर कैरी मिनाटी भी आप सब लोगों को देखने को मिलेंगे। मैंने इसके टीजर रिव्यू में कहा था कि अगर इस फिल्म का वीएफएक्स शानदार कहानी के साथ एग्जीक्यूट किया गया होगा तो हमें एक अच्छी फिल्म देखने को मिल सकती है, जो कि ट्रेलर देखने से लग रहा है। अब देखते हैं फिल्म कैसी बनी होगी। इस फिल्म का पहले नाम था Mayday. अब मैं आपको बताता हूं Mayday का मतलब क्या होता है। Mayday शब्द का यूज उस वक्त किया जाता है जब विमान में बैठे सभी यात्रियों और क्रू मेंबर की जान खतरे में होती है। इस शब्द का इस्तेमाल एविएशन और ट्रै-, अ, मैरीन ट्रैफिक टर्मिनोलॉजी के तहत यूज किया जाता है। इस शब्द का इस्तेमाल उस वक्त किया जाता है जब पायलट को लगता है कि विमान में बैठे सभी यात्री और क्रू मेंबर की जान अब खतरे में है, उनका बचना मुश्किल है, तभी इस शब्द का यूज किया जाता है Mayday. इस शब्द के यूज के बाद जहाज जहां पर लैंड किया जाता है तो उस जगह पर पहले से एम्बुलेंस और जो जरूरी वस्तुएं होती हैं, चीजें होती हैं, पहले से पहुंचाई जा सकें ताकि कम से कम जान माल का नुकसान हो। इस शब्द का इस्तेमाल सबसे पहले 1923 में किया गया था और इस फिल्म में भी अजय देवगन इस शब्द का इस्तेमाल करते हैं फ्लाइट उड़ाने के दौरान। तो उसके बाद क्या होता है क्या नहीं होता, उन पर इंक्वायरी बैठती है कि उन्होंने इस शब्द का इस्तेमाल क्यों किया गया था। मेन मुद्दा यही है, जो इंक्वायरी करेंगे वो है अमिताभ बच्चन और पायलट के रोल में अजय देवगन। मेनली ये फिल्म इन दोनों के इर्द गिर्द बुनी गई है। तो दोस्तों, ट्रेलर शानदार है, कहानी बढ़िया है। अब देखते हैं फिल्म कैसी बनी होगी। मुझे ट्रेलर अच्छा लगा। मेरी ट्रेलर के लिए रेटिंग है 3.5 स्टार। जब ये फिल्म 29 अप्रैल को रिलीज होगी तो आपको मेरे इस चैनल पर इसका रिव्यू जरूर मिलेगा। बाकी वीडियो में कुछ अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और बेल आइकन को हिट करना ताकि आने वाले सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। Thanks for watching.